नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, कांद्री मनसर मोइल माइंस में महाराष्ट्र प्रदूषण मंडल द्वारा पर्यावरण विषयक जाहिर लोक सुनावनी की सभा रखी गई, जिसमें कई लोग उपस्थित हुए, स्थानीय उपस्थित हुए। रामटेक के एसडीओ और रामटेक के तहसीलदार भी वहां उपस्थित हुए, लेकिन चुनाव का हवाला देकर वहां से तुरंत निकल पड़े। दोस्तों, एक बड़ा प्रश्न ये है कि यदि एसडीओ या फिर तहसीलदार अगर वहां बैठ नहीं सकते थे तो इस सभा का आयोजन करने होने नहीं देना था, इसको बाद में लेना था। दूसरी बात यह है कि उस क्षेत्र में आचार संहिता लागू है। आचार संहिता लागू के बाद भी इस सभा का होना, यानी कि वहाँ जितने भी लोग उपस्थित थे, खास करके जो नेतागण उपस्थित थे अलग-अलग विभिन्न विभिन्न पार्टियों के, उन सभी ने इसका विरोध किया। इसके बावजूद ये सभा रखी गई और काफ़ी तीखी बहसबाजी भी इसमें हुई। पर्यटक मित्र चंद्रपाल चौकसे, किसान नेता संजय सत्यकार और शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे गट के नेता विशाल बरबटे अपने समस्त समर्थकों के साथ इस जन सुनावनी में उपस्थित हुए। लेकिन इस जन सुनावनी में एक बात साफ-साफ देखने को मिला कि शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे के बीच आपसी मतभेद काफ़ी तेज है। वहाँ उपस्थित चंद्रपाल चौकसे और संजय सत्यकार, इन्होंने लोगों के हित के लिए जो भी चीज़ें होनी चाहिए वो उन्होंने बातचीत तो की। विशाल बरबटे ने भी ऐसा ही कुछ बातचीत किया, लेकिन इस सभी सभा की सबसे शुरुआत में विशाल बरबटे ने माइक लिया और माइक में उन्होंने जिस विषय को लिया वो विषय था रोजगार का। दोस्तों, आपको बता दूं कि यहाँ जो मंच पे जो लोग बैठे थे, जो अधिकारी बैठे थे, वह प्रमुखता पर्यावरण को लेकर के बैठे थे, उसी को लेकर के बैठे थे कि किस तरीके से पर्यावरण का नुकसान होगा और नहीं होगा, और यदि किसी के मन में कोई शक है, संशय है तो उस पर चर्चा कर सके। लेकिन इस मुद्दे को छोड़ के मुद्दा कहीं और लेकर चले गए और बीच सभा में ही इसका निषेध करते हुए मुर्दाबाद के नारे लगा करके विशाल बरबटे अपने समर्थकों के साथ वहां से निकल पड़े हैं। खास बात यह है कि विशाल बरबटे तो निकल पड़े, लेकिन उन्हीं के पार्टी के प्रेम रोडेकर अपने समर्थकों के साथ वहीं बैठे रह गए, यानी कि आधे लोग निकल गए, आधे लोग वहीं बैठे रह गए। उनके जाने के बाद में लोगों के बीच में चर्चाएं तेज हो गई कि विशाल बरबटे को अभी इस पे पहले अभ्यास करना चाहिए था, उसके बाद उन्होंने इस पे बात करना चाहिए था। दूसरी बात यह भी बताया गया कि विशाल बरबटे को किसी अपने पार्टी के किसी अन्य कार्यक्रम में जाना था और इसीलिए उन्होंने इस तरीके का निषेध करके बीच से निकल लिया। लेकिन साफ तौर पे यह देखने को मिला कि शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे के बीच पार्टी में मतभेद मतभेद तेज है। इतने छोटे से मुद्दे पे अगर इतना खुलकर मतभेद दिखता है तो आप कल्पना कीजिए कि पार्टी के आंतरिक लोगों के बीच, पार्टी के अंदर यह मतभेद कितना बड़ा हो सकता है। यानी कि शिवसेना ठाकरे गट में शायद कई गुट निर्माण हो चुके हैं, ऐसा भी कहा जा सकता है। या फिर विशाल बरबटे जो कि विधानसभा प्रमुख हैं फिलहाल रामटेक से, वरिष्ठ हैं पद में, और इसके बावजूद भी क्या उन्हें अपने ही पार्टी के पदाधिकारियों पे उनका नियंत्रण नहीं है, ये भी एक चर्चे का विषय बना हुआ है। खैर, मॉल का विस्तार जिसके लिए ये रखा गया था, ये सभा का जन सुनावनी का आयोजन किया गया था, उसको लेकर के स्थानिकों की यही मांग थी कि आप कुछ भी करो, लेकिन हमारे स्थानिक का सोच करके स्थानिक का भला कैसे होगा इसके बारे में सोचने की ज़्यादा आवश्यकता है, इसी पे फोकस किया गया। आप देखते रहे आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।